Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लोग सॉल्व करेंगे worksheet 4 के क्वेश्चंस को, और इसके पहले के जो वर्कशीट है उसका वीडियो लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आ तो राइट साइड कॉर्नर पे आपको एक पॉपअप नोटिफिकेशन दिखेगा, वहाँ पे आप क्लिक करेंगे, वहाँ से भी आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा। तो ये क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कहता है draw a line P Q. हम लोग को अभी एक लाइन ड्रॉ करना है पी क्यू, और इसका लेंथ दिया हुआ नहीं है तो किसी भी लेंथ का हम लोग ड्रॉ कर सकते हैं। Take a point R on it, और इस लाइन पे हम लोग एक पॉइंट लेंगे आर। फिर कहता है draw a line R S perpendicular to P Q using compasses and ruler. तो आइए हम इसको कंप्लीट करते हैं। तो हम लोग यहाँ पे स्केल ले लेते हैं, ओके, और एक लाइन हम लोग यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं। उसका लेंथ यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, तो ये मैंने ड्रॉ कर लिया, ठीक है, एक लाइन ड्रॉ कर लिया। अभी इसका नाम हमको क्या देना है, इसका लाइन देना है पी क्यू। तो यहाँ पे हमने पी रख दिया, यहाँ पे हमने क्यू रख दिया। तो पी क्यू हमारा एक लाइन सेगमेंट लाइन हमारा यहाँ पे बन चुका है। एक पॉइंट लेना है आर, तो चलिए हम यहाँ पे पॉइंट ले लेते हैं, आर ले लिए पॉइंट, ये मैंने आर ले लिया। अभी हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, एक लाइन ड्रॉ करना पड़ेगा, परपेंडिकुलर होगा किस पे, ये पी क्यू पे, और उसका नाम क्या होगा, आर एस, यानी आर से हमारा एक परपेंडिकुलर लाइन यहाँ पे ड्रॉ करना है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे ले लेते हैं कंपास। अभी कंपास ले लिए। अब एक हमको यहाँ पे आर्क कट करना पड़ेगा, ये किसी भी लेंथ का हो सकता है, तो मैं यहाँ पे ले लेता हूँ इस तरह से, ठीक है, और इसको हम बड़े आराम से मूव कर लेते हैं यहाँ पे इस तरह से। आर्क हमारा कट चुका है, ये देखिए, ठीक है, आर्क मैंने कट कर लिया। आर्क कट करने के बाद हमारे पास यहाँ पे टू पॉइंट्स आ चुके हैं। इसका हम लोग कुछ नाम दे देते हैं, जैसे यहाँ पे हम नाम दे सकते हैं कुछ, सपोज कीजिए कि यहाँ पे एक्स रख लिए, यहाँ पे वाई रख लिए। अब एक्स और वाई जो हमारा पॉइंट मिल चुका है, यहाँ से फिर हम कट करेंगे। तो अभी ना थोड़ा सा इसको हम बढ़ा लेंगे, थोड़ा सा हम बढ़ा लिए, ठीक है, बढ़ा लिए। अब यहाँ पे हम ऊपर की ओर कट करेंगे, एक कट किए, फिर हम वाई से भी वहाँ पे कट कर लेते हैं। ये देखिए वाई से भी कट कर लिए। हमको यहाँ पे एक पॉइंट मिल गया है। ये जो पॉइंट मिला है, इस पॉइंट को हम आर से आ, मिला देंगे तो हमारा परपेंडिकुलर लाइन बन जाएगा। चलिए इस पॉइंट को हम लोग यहाँ पे क्या रख लेते हैं ना, एस रख लेते हैं, चूँकि यहाँ पे बोला गया है आर एस रखने के लिए, तो हम एस रख दिए। हम यहाँ से लाइन ड्रॉ कर लेते हैं कुछ इस तरह से, इधर से पास होता हुआ हम लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। ये देखिए हमारा लाइन बन चुका, और ये हमारा कौन सा लाइन बन गया, आर एस, जो कि परपेंडिकुलर है किस पे, पी क्यू पे। बस इतना हमको काम करना था। अब इसको वेरीफाई कर सकते हैं। ये हमारे पास देखिए प्रोटेक्टर है, हम यहाँ पे रख लें। देखिए हमारा कहाँ से पास हो रहा है, और बिल्कुल 90 से पास होता हुआ दिख रहा है। इसका मतलब ये है कि ये जो हमारा लाइन बना है आर एस, वो पी क्यू पे 90 डिग्री बना रहा है, यानी पी क्यू के साथ परपेंडिकुलर है। ओके, ये हम लोग समझ गए।
हम लोग यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। कहता है ड्रॉ अ लाइन एल। हम लोग को यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करना है, उसका नाम क्या रखना है, एल रखना है। Take a point A outside the line L. अभी जो हमारा लाइन होगा उससे बाहर हम लोग एक पॉइंट लेंगे ए। अब कहते हैं from A draw a line M perpendicular to line L. तो हम यहाँ पे जो बाहर की ओर पॉइंट लेंगे लाइन से हट के ए पॉइंट लेंगे। ए पॉइंट से हमको परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है किस पे, लाइन एल पर, और वो जो परपेंडिकुलर लाइन होगा उसका नाम हम लोग क्या रखेंगे, एम रखेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं और उसका नाम हम लोग क्या रखते हैं, एल रखते हैं। तो बहुत ही सिंपल होगा, हम स्केल के हेल्प से लाइन ड्रॉ कर लेंगे, कोई भी लेंथ का हो सकता है, तो यहाँ पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। चलिए मैंने एल ड्रॉ कर लिया। अब इसका नाम हम लोग यहाँ पे क्या रख लेते हैं, एल रख लेते हैं। एल रख लिए। अब कहता है take a point A outside the line L. यहाँ से बाहर कहीं भी हमको एक पॉइंट लेना है, तो मान लीजिए कि हम लोग यहाँ पे पॉइंट ले लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम लोग पॉइंट ले लिए, ए ले लिए पॉइंट। अब इस पॉइंट से हमको एक लाइन ड्रॉ करना है एल पे, जो कि एल के साथ 90 डिग्री बनाए, यानी कि परपेंडिकुलर हो। तो इसके लिए भी हम बड़े आसानी से कर सकते हैं। हम लेंगे यहाँ पे आ, ये हमारा कंपास, ठीक है, और पॉइंट ए पे हम लोग रख लेंगे और एक हम लोग आर्क कट करेंगे, जो कि आर्क जो होगा वो आर्क हमारा लाइन एल को इंटरसेक्ट करेगा। तो कुछ इस तरह से हम यहाँ पे कट कर लेते हैं, ये देखिए, ठीक है। तो पॉइंट ए से हम लोगों ने यहाँ पे एक आर्क कट कर लिया है जो कि लाइन एल को यहाँ पे इंटरसेक्ट कर रहा है, देख सकते हैं, ठीक है। अब ये जो हमारा इंटरसेक्ट कर रहा है, इसका जो पॉइंट इंटरसेक्शन है इसका हम कुछ नाम दे सकते हैं। सपोज कीजिए कि यहाँ पे हम लोग एक्स और वाई रख लेते हैं, एक्स और वाई रख लिए। अब एक्स वाई से फिर हम क्या करेंगे ना, कट करेंगे यहाँ पर आर्क, इस तरह से देखिए कुछ यहाँ पे हम रखे और इधर की ओर हम लोग कट कर लेते हैं, यहाँ पर बाहर की ओर, ठीक है, इधर पीछे की ओर एक आर्क इधर से कट किए। अभी हम लोग फिर यहाँ से आर्क कट करेंगे वाई से, यहाँ से, ठीक है। ये देखिए सेम हमारा होगा, हम लोग चेंज नहीं किए हैं। अब हमको एक और पॉइंट मिल गया है, ये पॉइंट मिल चुका है। इसको हम क्या करते हैं, मिला देते हैं, यानी कि इससे पास होता हुआ हम यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। अब ये जो लाइन हमारा है वो लाइन एल पे क्या है ना, परपेंडिकुलर है। अभी इसका नाम हमको क्या रखना है, यहाँ पे हम लोग नाम रखेंगे एम, चूँकि यहाँ पे क्या दिया है कि इसका नाम क्या रखना है, हमको एम रखना है। ओके, तो चलिए हम यहाँ पे एम रख लेते हैं। ये हमारा एम लाइन हो गया जो कि एल पे परपेंडिकुलर है। अब इस पॉइंट का नाम चाहे तो कुछ दे सकते हैं, यहाँ पे आप ओ रख लीजिए। ओके, तो इस तरह से हमारा कंप्लीट हो गया है क्वेश्चन नंबर सेकेंड भी।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3 हम लोग सॉल्व करेंगे और यहाँ पे कहा गया है draw a line segment X Y of length 8 centimetre. 8 centimetre होगा लेंथ हमारा किसका, एक्स वाई का। तो आइए पहले हम ड्रॉ कर लेते हैं यहाँ पे 8 सेंटीमीटर लेंथ का एक्स वाई एक लाइन। तो हम लोग जब भी यहाँ पे लेंथ मेजर करते हैं तो हम लोग 0 से रीडिंग लेते हैं, ठीक है, 0 से रीडिंग लेते हैं। तो हम लोग यहाँ पे 0 से लिए, ये देखिए हमारा 8 तक पहुँच गया। ओके, ये एक्स वाई हमारा हो गया। चलिए थोड़ा सा इसको हम आगे ले लेते हैं, हम आगे इसको बढ़ा सकते हैं। आगे इसलिए बढ़ा रहे हैं क्योंकि हमको यहाँ पे कंस्ट्रक्शन का काम करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये जो पॉइंट है ये हम ले लेते हैं एक्स और ये ले लेते हैं वाई। यहाँ पे एरो साइन लगा देंगे तो हमारा 8 सेंटीमीटर का एक लाइन सेगमेंट आ चुका है। ओके, अभी हम लोग को क्या करना है, अब यहाँ से हमारे पास आ, कहा गया next at X and Y, X and Y draw perpendicular to X Y using compasses and ruler. हम लोग ये पॉइंट एक्स और पॉइंट वाई पे परपेंडिकुलर्स ड्रॉ करेंगे। ओके, तो इसके लिए हमको क्या यूज़ करना है यहाँ पे, कंपासेस एंड रूलर। तो आइए हम यहाँ पे कंपास का यूज कर लें, परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है कहाँ पे, एक्स पे। तो सिंपल हम कर सकते हैं, एक आर्क हम लोग कट करेंगे इस तरह से। यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ से हमने एक आर्क कट कर लिया और फिर से हम आगे की ओर करेंगे। तो चलिए एक हमारा आर्क बन चुका है। यहाँ पर भी हम लोग एक आर्क बना लेते हैं। ओके, इसी लेंथ का, आप लेंथ को चेंज कर सकते हैं। ओके, चलिए ये मैंने कर लिया। अभी हमको क्या करना है, आ, थोड़ा इसको बढ़ा लेना है। बढ़ा लिए, यहाँ से हम कट कर लेते हैं बाहर की ओर। ये देखिए बाहर की ओर हम कट मार लिए एक आर्क, एक इधर से भी हम कट करेंगे यहाँ से, तो हमको यहाँ पे एक पॉइंट मिल जाएगा। यहाँ पर भी हम सेम करेंगे, इधर से बाहर की ओर और यहाँ से बाहर की ओर हम कट कर लिए। तो अभी हमको यहाँ पे 2 पॉइंट्स मिल चुके हैं, एक ये और एक ये, राइट। अब हमको क्या करना है, यहाँ से लाइन इसको बना देना है। ये देखिए इससे पास होता हुआ हमको आ, एक लाइन यहाँ पे ले लेना है। ये मैंने लाइन ले लिया और यहाँ पे एरो साइन लिए। इधर भी हमको सेम करना पड़ेगा, यहाँ से पास होता हुआ एक लाइन हमको ड्रॉ करना पड़ेगा, कुछ इस तरह से कर लिए। ये हमारा कंप्लीट हो गया कंस्ट्रक्शन। आगे कहता है are the line lines parallel to each other, क्या ये दोनों लाइंस पैरेलल हैं। इसका नाम हम लोग कुछ रख लेते हैं। चलिए यहाँ पे इसका नाम हम लोग एल रखते हैं, इसका नाम हम लोग एम रख लेते हैं। तो एल और एम क्या हमारा पैरेलल है? यस, ये हमारा पैरेलल है। यहाँ पे कुछ और भी पॉइंट्स रख सकते हैं, जैसे ये हमारा पॉइंट पी है, ये हमारा पॉइंट क्यू है, और क्या ये पैरेलल है? तो यस, हमारा जो एल और एम है वो हमारा पैरेलल हो जाएगा। आइए हम लोग इसको नोट कर देते हैं। नीचे हम लोग यहाँ पे लिख देंगे yes lines L and M are parallel to each other. ये जो लाइन एल है और एम है एक दूसरे के क्या है ना, पैरेलल है, क्योंकि ये हमारा एक्स वाई पे क्या है, परपेंडिकुलर है। ओके, बस इतना काम हम लोग यहाँ पे करेंगे।
यहाँ पे कुछ छूट रहा है, ये हमारा इस पॉइंट का नाम ए, इसको बी ले लेते हैं, यहाँ पे सी और इसको डी ले लेते हैं। ओके, नेक्स्ट हम लोग आप सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर 4। तो क्वेश्चन नंबर 4 पे हम लोगों को क्या करना है, पहले एक लाइन ड्रॉ करना है पी क्यू और एक पॉइंट लेना है पी क्यू से बाहर लेना है। तो आइए हम यहाँ पे ले लेते हैं स्केल और एक हम लोग लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। इसका नाम क्या रखेंगे, पी क्यू रख लेते हैं। तो यहाँ पे किसी भी लेंथ का हो सकता है, कुछ बताया नहीं गया कि क्या लेंथ है। तो चलिए हम यहाँ पे कुछ भी लेंथ का ले लेते हैं। ये मैंने एक लाइन ले लिया। ओके, इसका नाम हम लोग यहाँ पे कुछ रख लें पी क्यू, चूँकि पी क्यू बोला गया है तो यहाँ पे पी लिए और यहाँ पे क्यू लिए। कहता है take a point M outside it. यहाँ पर हम लोग बाहर में कहीं पे एक पॉइंट ले लेते हैं, यहाँ पर एम, ठीक है, एक पॉइंट लेने बोला गया है एम, जो कि लाइन से बाहर हो। तो ये हमारा पी क्यू है लाइन और हमने एम लिया है लाइन से हट के, लाइन से बाहर लिया है। अब एक हमको कहता है through M draw a line parallel to P Q. एक हमको लाइन ड्रॉ करना है जो कि एम से पास होगा और वो किसके पैरेलल होगा, पी क्यू के पैरेलल होगा। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पे जो पी क्यू है ना, पी क्यू लाइन पे यहाँ पे हम लोग एक पॉइंट ले लेते हैं। इसका नाम कुछ हम लोग रख लें, सपोज कीजिए कि हम लोग यहाँ पे ए रख लेते हैं। अब हम लोग एम और ए को यहाँ पे मिला लेते हैं। तो आइए इसको हम मिला दें, ये मैंने इसको यहाँ पे मिला दिया, ठीक है। अभी क्या करेंगे, एक आर्क हम लोग कट करेंगे ए पे। तो ए पे हम लोग एक आर्क कट कर लेते हैं, कुछ अपने लेंथ, अपने अकॉर्डिंग उसका लेंथ हो सकता है, आप जो रखेंगे। चलिए मैंने इस लेंथ का एक यहाँ पे ले लिया, एक मेरा आर्क कट हो चुका है। अब इसका नाम हम लोग यहाँ पे कुछ दे दें, जैसे ये हम दे दिए सी और यहाँ पे दे दिए डी। ओके, अब ये जो आर्क हमने कट किया है, हम लोग सेम लेंथ का आर्क यहाँ पे एम पे भी कट करने वाले हैं। तो आइए हम यहाँ पे उसी से इस तरह से हमने कट कर लिया एक आर्क, ठीक है, देख लीजिए हो गया। अभी हमको क्या करना है, हमको यहाँ पे जो आर्क है सी डी, ये डी हमारा नहीं दिख रहा है, इसको हम थोड़ा इधर ले लेते हैं यहाँ पर, ठीक है, ये डी। तो सी और डी जो आर्क है इसकी लंबाई क्या है, इसको हम मेजर कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम रखेंगे और इसको मेजर करेंगे, थोड़ा ज़्यादा हो रहा है इसको थोड़ा कम कर लेते हैं। ओके, यानी कि यहाँ पे जो है एग्जैक्ट हमारा हो जाए, हाँ हो रहा है, चलिए ये हमारा एग्जैक्ट हो गया। तो अभी हम क्या करेंगे ना, इसी लेंथ का यहाँ पे हम लोग को कट करना है। यहाँ पे हम लोग पॉइंट रखेंगे अब, ठीक है, यहाँ पे रख लिए और इधर हम इस तरह से कट मार्क कर लिए। अब ये जो हमारा पॉइंट हो रहा है इसका हम कुछ नाम दे देंगे। अभी इधर से एक पास करता हुआ एक लाइन हम ड्रॉ कर लें। तो ये देखिए हम लाइन यहाँ पे ड्रॉ कर रहे हैं जो कि इससे हमारा पास हो रहा है, ठीक है।
ये देखिए हमारा लाइन हो गया। अब ये जो लाइन हमारा बना है ये पी क्यू के पैरेलल हो चुका है, जो कि एम से पास हो रहा है। इसका नाम हम लोग यहाँ पे आर एस रख देते हैं, आर एस रख दिए। ओके, तो आर एस जो हमारा लाइन हुआ वो हमारा एम से पास हो रहा है और एम हमारा पी क्यू से बाहर है और जो आर एस है वो हमारा पी क्यू के पैरेलल भी है। ओके, यहाँ पे जो पॉइंट्स हमारे हैं इसका नाम हम कुछ दे देते हैं, जैसे ये डी है, यहाँ पे इसको हम ई रख लेते हैं, यहाँ पे हम एफ रख लेते हैं। क्लियर, समझ गए? तो आइए हम यहाँ पे नीचे नोट कर लेते हैं। हियर हियर ये जो हमारा आर एस है वो आर एस जो है वो किसके पैरेलल है, पी क्यू के पैरेलल है, और ये हम लोगों का हो गया आंसर। बस इतना हम लोग को करना है। ओके।